भी हैं। AK mishra जी, अब आपने सबको सुन लिया है, आपने संस्कार सुन लिया, प्यार सुन लिया, मनुहार सुन लिया, सब सुन लिया आपने। आपने ये भी सुन लिया कि भाई सुभासपा का प्रत्याशी जीतने वाला है। तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि क्या वाकई ये मजबूरी का मिलन है क्या, और क्या वाकई अखिलेश यादव के भीतर कहीं ना कहीं ये डर था? क्योंकि इसके पहले भी उन्होंने शिवपाल यादव के सामने इस तरह की हेकड़ी दिखाई है, वर्चस्व की जंग हमने आमने सामने देखी है। ये कोई मीडिया परसेप्शन नहीं है, ये वही है जो देखा गया है, दिखाया गया है। ऐसे में क्या वाकई मैनपुरी का रण शिवपाल यादव के बगैर मुश्किल था, चुनौतीपूर्ण था?
देखिए मैम, चूंकि ये जो पूरी डिबेट है समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट और उसके इर्द गिर्द घूम रही है, तो हमारे जो समाजवादी प्रवक्ता थे, हमारे मित्र बैठे थे, उन्होंने बड़ा कर्णप्रिय और मनमोहक व्याख्या दी कि चचा और भतीजे का रिश्ता है, ये है। तो चचा और भतीजे का रिश्ता तो अलाउद्दीन खिलजी और जलालुद्दीन खिलजी का भी था, जो कि कड़े पे। सवाल ये है, ये प्योर राजनीति की बात है। जो अखिलेश यादव अभी पीछे दो तीन सालों में जो हुआ, ना अखिलेश यादव ना डिम्पल यादव, किसी को भी चचे चचा की याद नहीं आई, यानी शिवपाल यादव जी की याद नहीं आई। अब उनको इस जगह पे जाकर के मुझे लगता है वो ऐसे फंसे हुए हैं कि चाहे लेस मात्र ही क्यों न सही, लेकिन शिवपाल यादव जी के बिना नैया पार नहीं होने वाली है। अब यहाँ पे डेफिनेटली मैं बोलता हूँ, I am मतलब कोई फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे अखिलेश यादव और डिम्पल यादव ने ही अप्रोच किया होगा शिवपाल यादव जी को, और ये तब किया होगा कि अभी चार दिन पहले ये खबर आई थी कि अखिलेश यादव ने तो शिवपाल यादव से बात भी नहीं की, किसी मीटिंग वूटिंग में गए थे।
हम्म, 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 हम्म।
अब ऐसा क्या हो गया इन चार दिनों में, कहीं ना कहीं ग्राउंड लेवल पे उनको ये खबर चली होगी कि भाई सिचुएशन जो है यहाँ पे बड़ी टफ है। एक सीट हारने या जीतने से विधानसभा में ना सरकार किसी की नहीं बनेगी ना गिरेगी, लेकिन ये प्रतिष्ठा की बात है यहाँ पे, और ये बड़ा लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट देगा अगर डिम्पल यादव यहाँ पे हार जाती हैं तो मरता क्या ना करता।
ठीक बात है। हम्म। क्या ना करता।
और एक चीज और है कि शिवपाल यादव भी अगर वापस गए हैं तो मुझे लगता है ऐसा कोई मोह नहीं है, कुछ नहीं, उनका भी ये लगा होगा।
हाँ। उनका भी अपना गणित है।
देखिए अभी तक जब से वो अलग हुए या किए गए, अपने आप को वो एज ए पॉलिटिशियन वो स्टेब्लिश नहीं कर पाए।
हाँ। हम्म।
जो स्टेबिलिटी उन्होंने पहले एंजॉय की थी लगातार कई सालों तक, कैबिनेट मिनिस्टर ये वो दस दस पोर्टफोलियो लेके बैठे रहते थे, वो अभी तक एक दो सीट भी शायद मिल जाए, उनकी सीट मिल जाती है, उसके बाद कितनी मिली मुझे पता नहीं।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो उनको भी ये लग रहा था कि हाँ भाई अगर, और मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं ऐसी डील हुई होगी कि हाँ भाई दोनों ही तरफ विन विन, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं आगे, और ये भी हो सकता है कि आगे दोनों एक हो जाएं और शिवपाल जी को वो गरिमा में सिचुएशन में लाया जाए, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पे अप्रोच
हम्म। हाँ। ज्यादा संभावना किस बात की है? मुझे इस बात की संभावना नहीं दिखती, मुझे नहीं दिखती है कि एक गुडविल बनी रहेगी।
नहीं, देखिए,
मुझे लगता है कि मैनपुरी का चुनाव खत्म, गुडविल खत्म, फिर आगे 2024 में फंसेगा तो फिर बुला लेंगे, ऐसा मुझे लगता है।
नहीं, नहीं, अग, अगर नहीं देखिए, अगर नहीं नहीं अ- अगर सब कुछ नहीं, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा और डिम्पल यादव जीत भी गई ना, तो मेरे ख्याल से ये डेफिनेटली शिवपाल यादव जी को इसका जबरदस्त क्रेडिट मिलेगा और दोनों में मधुरता आएगी।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म,
एटलीस्ट वो कटुता खत्म हो के हो सकता है सीटों का बंटवारा कर लें, एक स्ट्रॉन्ग टाई अप हो जाए या फिर से वो विलय हो जाए।
हम्म, हम्म, अच्छा, हाँ,
ये संभावनाएं मुझे दिखती है, क्योंकि मुझे ये लगता है कि शिवपाल यादव अभी भगवान करे उनकी उम्र बहुत है, बहुत हो, लेकिन वो जब तक रहेंगे वो सपा के पैर में ऐसे चुभे हुए कांटे की तरह रहेंगे अखिलेश यादव के कि वो एक एक कदम पे जो है वो दुख देने वाले रहेंगे।
हाँ। दुख देने वाले रहेंगे और कांटे को निकाल कर फेंका नहीं जा सकता क्या? ये ये जो आप बात कह रहे हैं AK mishra जी, इसको मुझे जरा समझा दीजिए, ब्रेक पर जाऊंगी और मुस्कुराते हुए डॉक्टर अजीज खान के साथ वापसी होगी।
हाँ। नहीं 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 कांटे को देखिए अब जिसने कांटा चुभोया है वही कांटा जो है निकालने के लिए वहां जा रहा है कि आइए चाचा हम आपके पैर का कांटा निकालते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो ये मैं बोल रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म में दोनों विन विन की कुछ प्लानिंग कर रहे हैं। इसमें।